Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech. Myself Umar Tazkeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं किस तरीके से हम लोग अपने जो हमारे ClickBank के प्रोडक्ट्स हैं उनको किस तरीके से हम लोग प्रमोट कर सकते हैं। तो पहले हम लोगों ने ये समझने की कोशिश करी कि ClickBank का जो प्लेटफॉर्म है किस तरीके से काम करता है, किस तरीके से हम लोग वहाँ पर प्रोडक्ट्स जो है उनको सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी हम लोगों ने प्रोडक्ट्स वगैरह सेलेक्ट कर लिए, देख लिया कि हमारी निश के अकॉर्डिंग है या नहीं है, एफिलिएट कमीशन वगैरह कितना है, रिकरिंग कमीशन है या नहीं है, ग्रेविटी क्या है, प्रोडक्ट जो है वो हमें बहुत सारे टूल्स वगैरह प्रोवाइड करके दे रहा है कि नहीं, जिसके थ्रू हम लोग एडवर्टाइज कर सकें, प्रमोट कर सकें, एफिलिएट जो हमें मार्केटिंग करनी है वो आसानी से कर सके, वो सारी चीज़ें वो पर्टिकुलर प्रोडक्ट या वो पर्टिकुलर ओनर, प्रोडक्ट का ओनर वो चीज़ें हमें प्रोवाइड कर रहा है या नहीं कर रहा है, vendor to be very precise और थोड़ा सा अगर टेक्निकली बात करें तो वेंडर हमें वो सारी चीज़ें प्रोवाइड कर रहा है कि नहीं। इन सब चीज़ों को करने के बाद अब हमारे सामने बड़ा क्वेश्चन मार्क आता है कि आखिर तरीके क्या हैं। अगर हम बिगिनर हैं तो हमारे पास क्या तरीके हैं, किस तरीके से हम लोग एफिलिएट के जो प्रोडक्ट्स हैं, राइट, यानी कि जो ClickBank के प्रोडक्ट्स हैं उनको किस तरीके से हम लोग प्रमोट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं कुछ चीज़ें आपको बताने वाला हूँ जो बेसिकली बहुत ज़्यादा आपको हेल्प करने वाली हैं। तो जो सबसे पहली चीज़ है वो ये है कि बहुत सारे आइडियाज़ प्रमोट करने के हमें जो हमारी एफिलिएट की website होती है, यानी कि जो जो हमारा प्रोडक्ट जो हमने सेलेक्ट किया है उसका जो एफिलिएट पेज है, राइट, उसका जो जेवी पेज है, उसको देखकर ही हमें समझ में आ जाता है कि यहाँ पर जो रिसोर्सेज दी हुई है, ये जिस टाइप का प्रोडक्ट है इसके लिए कौन सा वेज जो है वो बेहतर रहेंगे। तो बहुत कुछ कहने का मतलब कि जो हमारा प्रोडक्ट पेज है, एफिलिएट का प्रोडक्ट पेज है, वहीं से बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हमें मिल जाती है कि हमें किस टाइप के प्रमोशंस करने चाहिए, कौन-कौन से हमारे पास अलग-अलग ऑप्शंस हैं जिनके थ्रू हम इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ आपसे उन्हीं कुछ वेज के बारे में। तो सबसे पहला वे जो है, जो आप यहाँ पर देख सकते हो, दैट इज बेसिकली website या हम कहें blog. अगर आपके पास अपना blog है तब आप क्या कर सकते हो, आप banner ads के थ्रू, ठीक है, साइड में इधर उधर banner ads आपको दिखते हैं ना, बड़े सारे ऊपर टॉप में दिखते हैं, साइड में दिखते हैं, वहां पर आप जो भी आपका एफिलिएट प्रोडक्ट है उसके जब पेज के ऊपर जाएंगे तो वहां पर आप देखेंगे वो ऐसे रिसोर्सेज प्रोवाइड करता है, आपको ऐसे banner ads आपको देता है जिनको, या बैनर्स हम कह लें, बैनर्स आपको ऐसे देता है जिनको आप यूज कर सकते हो अपनी जो blog है उसके ऊपर, या जो आपका blog पेज है उसके ऊपर, या जो आप आर्टिकल लिख रहे हैं उसके ऊपर, और वहां पर जो है आप उसको प्रमोट कर सकते हो, राइट। तो कहने का मतलब यह है कि जब हम एफिलिएट प्रोडक्ट्स की प्रमोशन की बात करते हैं तो क्या केवल वो जो एफिलिएट लिंक हमें टेक्स्ट में दिखता है कि भाई हम बटन के ऊपर उस लिंक को लगा देंगे, वो कोई क्लिक करेगा तो वो वहां पर रिडायरेक्ट हो, ऐसा नहीं है। बड़े सारे चीजें होते हैं, हम वीडियोस को यूज कर सकते हैं, ठीक है, वीडियो के ऊपर कोई क्लिक करेगा तो वो जो है हमारे एफिलिएट प्रोडक्ट को बाई कर सकता है। अगर कोई जो है इस पर्टिकुलर इमेज बैनर के ऊपर क्लिक करेगा तो वो हमारे एफिलिएट प्रोडक्ट्स को बाई कर सकता है। तो ऑप्शंस बहुत हैं, बहुत से अलग-अलग तरीके के इस टाइप के आ, हमारे पास ऑप्शंस हैं जिनको हम लोग यूज कर सकते हैं।
प्रोडक्ट्स को प्रमोट करने के लिए। तो यहाँ पर हम लोग आ जाते हैं, जैसे कि देखते हैं हम लोग इस चीज़ को भी कि किस किस टाइप के ऑप्शंस अवेलेबल हैं एक प्रोडक्ट पेज के ऊपर। तो जब मैं इस एफिलिएट पेज, पेज के ऊपर आ जाता हूँ, फाइन, इस पर्टिकुलर एफिलिएट पेज के ऊपर आ जाता हूँ मैं यहाँ पर, और यहाँ पर हम देखा बहुत सारे जो हैं ऑप्शंस अवेलेबल हैं। हम लोग दूसरे प्रोडक्ट के ऊपर भी आ जाते हैं एक बार के लिए, कस्टम केटो डाइट, क्योंकि उसको मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ। तो मैं यहाँ आ जाता हूँ कस्टम केटो डाइट के ऊपर, उसके एफिलिएट पेज के ऊपर हम लोग आ जाते हैं यहाँ पर, राइट। तो आप देख सकते हो जैसे हम लोग इसके एफिलिएट पेज के ऊपर आते हैं, कई बार ऐसा भी हो सकता है ये पेज जो है आपसे कुछ ईमेल एड्रेस वगैरह पूछे, ठीक है, आपका नाम और ईमेल एड्रेस पूछे, उसके बाद ये आपको टूल्स ओपन करके दे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्रिएट योर affiliate links का ऑप्शन है। पहली बात तो हम इसके ऊपर आ जाते हैं, क्रिएट योर affiliate links के ऊपर। यहाँ पर हमारे पास affiliate links को क्रिएट करने का ऑप्शन है, मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ एक बार, राइट। तो यहाँ से हम लोग जो हमारा एफिलिएट लिंक है उसको क्रिएट कर सकते हैं। ये देख रहे हो आप, हम लोग इसको जब ओपन करेंगे यहाँ पर तो आप देख सकते हो यूज़र जो है वो इस पर्टिकुलर पेज के ऊपर रीडायरेक्ट होगा, फाइन। जब हम यहाँ पर अपना जो भी हमारा लिंक होगा वो हम यहाँ पर मेंशन कर देंगे, फाइन। जो हमारा अकाउंट नेम है या जो हमारा लिंक होगा, यूनिक आईडी हम कह सकते हैं, जो भी होगी वो यहाँ पर मेंशन हो जाएगी, फाइन। इसी तरीके से आप देख सकते हो कि अलग-अलग रिसोर्सेज हैं, किस तरीके से हम लोग जो है अपने affiliate links को प्रमोट करना चाहते हैं। अगर आप वन डॉलर का सेवन डेज ट्रायल देना चाहते हैं, ठीक है, तो आपके पास ये वाला ऑप्शन है, इस तरीके से आप प्रमोट कर सकते हैं। तो अलग-अलग ऑप्शंस हैं, these are very important, right. तो यहाँ पर आप देख सकते हो it tracks all your leads and take care of your affiliate payments each week. Once you have opened your ClickBank account, you can simply replace this thing below with your ClickBank account, which is actually your affiliate ID, है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, आ, हम लोग इसको ओपन करते हैं तो ये वाला पेज हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। यहाँ पर देख सकते हो आप क्विज है, या फिर यहाँ पर दूसरा जो है ये भी एक वीडियो सेल्स पेज है, इसको भी मैं ओपन कर देता हूँ। तो अलग-अलग ऑप्शंस हैं हमारे पास जिनके थ्रू बेसिकली हम अपने प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हैं। This is video thing, right. तो ये get your custom keto diet, उसके ऊपर क्लिक करके ये गेट डाइट का यूआरएल हो रहा है, राइट। तो यहाँ पर वो ये इस जो क्विज टाइप की है इसको वो फिल करेंगे, राइट। जैसे मैं मेल फिल करता हूँ, राइट, और इस तरीके से एक्सट्रीमली एक्टिव, ये जो भी है, नो मीट, नेक्स्ट, इस टाइप से वेजीज, मैं मैं बहुत ही रैंडम सी चीज़ें मेंशन कर रहा हूँ यहाँ पर, कोकोनट, नेक्स्ट, और उसके बाद यहाँ पर चीज़ें हम लोग मेंशन कर देंगे और उसके बाद हम लोग कंटिन्यू कर देंगे। जैसे मैं कुछ रैंडम सी चीज़ यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ एक बार के लिए, and then we will click on continue, fine. यहाँ पर जो हमारी बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो सारी मेंशन हो गई, राइट। अब यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर हमारे पास जो है वो एक समरी आ गई है पूरी, ठीक है। यहाँ पर ये सारी चीज़ें फिल करेगा, राइट, सारे ही इंफॉर्मेशन फिल करेगा। तो इस तरीके से भी आप चीज़ें कर सकते हैं, right. To video sales page है, straight to text sale page यहाँ पर, तो अगर आप इसके थ्रू करना चाहें तो आप कर सकते हैं। तो हमारे पास ऑप्शंस होने चाहिए, फाइन। तो यहाँ पर आप देख सकते हो this is straight to sales page है, फाइन, और यहाँ से आप जो है सेल करा सकते हैं, फाइन। यहाँ पर आप देखो I want an eight week, right. यहाँ पर पूरा फिल करना पड़ेगा और उसके बाद वो वहाँ पर जा सकते हैं। ये क्विज है उसी टाइप से, फाइन। तो ये बड़े सारे ऑप्शंस हैं जिनके थ्रू हम लोग प्रमोट कर सकते हैं। अलग-अलग प्रोडक्ट्स के लिए अलग-अलग टाइप के ऑप्शंस होते हैं। मैं बस केवल आपको एग्जांपल बता रहा हूँ। तो इतने सारे ऑप्शंस यहाँ पर हैं। देन प्रोडक्ट की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर, फाइन। बैनर्स हैं, banners we can also use, ठीक है। ये आप देख सकते हो, ये हम अपनी website के ऊपर लगा सकते हैं। These are the different banners जो हम अपनी website के ऊपर लगा सकते हैं, इसे आप यहाँ पर देख सकते हो। और ये बैनर इस पर्टिकुलर यूआरएल को टारगेट करते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हो, इस पर्टिकुलर यूआरएल को टारगेट करते हैं। बस आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर आपको अपनी एफिलिएट आईडी देनी है, वो इस पर्टिकुलर यूआरएल को टारगेट करते हैं। तो अलग-अलग बैनर्स हैं आपके पास जो अपनी website है उसके ऊपर लगा सकते हैं। आप अपनी निश में जो भी blog वगैरह लिख रहे हैं, अगर ये प्रोडक्ट आपकी निश से मैच करता है तो आप अपनी website के ऊपर को लगा सकते हो। तो एक एग्जाम्पल हमें मिल गया। जैसे यहाँ पर हम वापस आते हैं तो जो मैंने banner ads का एग्जाम्पल आपको दिया था कि banner ads जो है बहुत सारे जो एफिलिएट प्रोग्राम्स है वो banner ads आपको देंगे, उसको यूज़ कर सकते हो। इन कंटेंट referrals, कुछ कंटेंट अगर आप अपने blog के ऊपर लिख रहे हो छोटा सा जो है उसके बीच में जो है आप लिंक मेंशन कर सकते हो। फुल लेंथ रिव्यूज़ मतलब डेडिकेटेड उसी चीज़ के लिए, and then there are different bonuses जिसके बेसिस पे आप प्रमोट कर सकते हो। influencer marketing के थ्रू आप प्रमोट कर सकते हो, फाइन। एंड देन यहाँ पर आप देख सकते हो Quora के थ्रू आप प्रमोट कर सकते हो। तो Quora के ऊपर आप जाओ, जिस भी निश में आपका प्रोडक्ट है उसको आप देखो, उस निश को वहाँ पर एक्सप्लोर करो, उस निश में जो भी क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, पॉपुलर क्वेश्चंस, उनका आपको आंसर देना है और वहाँ से फिर आप अपने एफिलिएट प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हो। आप Facebook groups को ट्राई कर सकते हो फॉर ऑर्गेनिक। मैं कभी नहीं रिकमेंड करूंगा कि सीधे आप ग्रुप्स के अंदर जाओ और वहां पर जाकर स्पैम करने लगो। आप ग्रुप्स ज्वाइन करो, आप देखो आपके निश में आ, आप जिस भी टाइप के प्रोडक्ट्स को प्रमोट करना चाहते हो उससे रिलेटेड कौन-कौन से जो ग्रुप्स हैं उनमें जाएं, आप वहां पर प्रॉपर वैल्यू ऐड करें और उसके बाद अपने लिंक्स ड्रॉप करें या वहां पर आप प्रमोशंस करें, ठीक है। वहां से फिर यूज़र को आप जो है वो अपने प्रोडक्ट पेज के ऊपर लेकर आए। उसके बाद आपके पास ऑप्शन होता है paid ads करने का। अब paid ads एक प्रॉब्लम है, ठीक है, क्योंकि अगर आप फेसबुक के ऊपर एड्स रन करेंगे या गूगल के ऊपर एड्स रन करेंगे तो ये affiliate links को नहीं प्रमोट करते। तो अगर आप यहाँ पर मतलब यहाँ पर फेसबुक के ऊपर आप एड्स रन करेंगे और उसके बाद आप एफिलिएट लिंक के थ्रू आप अपने जो आपका एफिलिएट पेज है, फाइन, उसके ऊपर उस पर्टिकुलर एफिलिएट पेज के ऊपर अगर आप ट्रैफिक लेकर आएंगे तो आपका अकाउंट ब्लॉक हो सकता है। मतलब आप डायरेक्टली affiliate लिंक यहाँ से प्रमोट नहीं कर सकते, तो आपको बीच में एक पेज चाहिए होगा और इस पेज के लिए फिर बड़े सारे ऑप्शंस हैं। हम बड़े सारे जो हमारे ईमेल रिस्पॉन्डर्स वगैरह से रिलेटेड टूल्स आते हैं उनको हम यूज़ कर सकते हैं। जैसे बहुत सारे टूल्स हैं जो लैंडिंग पेज बिल्डर्स हैं और प्लस ईमेल रिस्पॉन्डर्स हैं। जैसे कि अगर एक एग्जांपल लें केवल तो गेट रिस्पॉन्स नाम का एक टूल है जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। मैं आ जाता हूँ यहाँ पर।
और मैं आपको इस चीज़ को दिखा देता हूँ। There is a tool get response जो बड़ी ही क्विकली आपको landing pages, drag and drop landing pages बनाने को दे देगा। जैसे हम यहाँ पर आ जाते हैं इस टूल के ऊपर, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर गेट लीड्स लिखा हुआ है and here it is like website builder, ठीक है। तो बड़े सारे जो है टूल्स अवेलेबल हैं, बट मैं आपको गेट रिस्पॉन्स एक नाम बता दे रहा हूँ, जो भी आपको कन्वीनियंट लगे वो आप ले सकते हैं और वहाँ से आप लैंडिंग पेज जो है वो बना सकते हैं। बीच में आपके लैंडिंग पेज होगा तो अब ट्रैफिक डायरेक्टली आपके एफिलिएट पेज के ऊपर नहीं जाएगा, बल्कि यहाँ बीच में इस पर्टिकुलर पेज के ऊपर जाएगा। तो फिर आपके जो फेसबुक एड्स अकाउंट हैं उनके बैन होने के चांसेस भी बहुत कम हो जाएंगे। तो paid ads करते वक्त आपको इन सारी चीज़ों को ध्यान रखना है। एक और चीज़ मैं बता दूं, जब कभी आप paid ads करने जाएंगे तो बड़े सारी चीज़ें आपको उससे रिलेटेड भी मिल जाएंगी यहाँ पर, जैसे कीवर्ड्स है ना। देखो अगर आप गूगल के ऊपर करना चाह रहे हैं तो आपको पूरे कीवर्ड्स की फाइल मिल जाएगी कि इसमें किस टाइप के जो कीवर्ड्स हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर आता हूँ तो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कितनी चीज़ें यहाँ पर देखो, कितनी चीज़ें हमें ये जो हमारा एफिलिएट वेंडर है वही हमें प्रोवाइड करके दे दे रहा है। Then we have videos also in the form of resources, बड़े सारे वीडियोस हैं यहाँ पर, ईमेल स्वाइप्स हैं, articles, they have given you articles also that you can actually use. Customer demographics भी इन्होंने दे रखी है टारगेटिंग के लिए। अगर आप जाओ यहाँ पर, ठीक है, तो टारगेटिंग के लिए इन्होंने आपको कस्टमर डेमोग्राफिक्स भी दे रखी है कि किस टाइप की कंट्रीज़ वगैरह को आप टारगेट कर सकते हो, कहाँ पर ज़्यादा टारगेट कर सकते हो आप। मीडिया बायस में आप देख सकते हो यहाँ पर, ये मीडिया बायस का अलग से ऑप्शन है। Then we have landing pages also, right. तो यहाँ पर हमारे पास सेल्स पेज है, that is basically H T M L sales page, तो उसको भी आप यूज़ कर सकते हो। लीड मैग्नेट्स आर देयर, ठीक है। अगर आप ईमेल मार्केटिंग करना चाहते हो then you actually need lead magnets, तो वो लीड मैग्नेट्स का भी ऑप्शन है यहाँ पर। सोशल मीडिया से रिलेटेड चीज़ें हैं, जैसे अगर हम लोग, ये तो एच टी एम एल है, ठीक है, जो हम लोग website या लैंडिंग पेज की बात कर रहे थे। अगर हम सोशल मीडिया की बात करें तो मैं सोशल मीडिया पैक ये हमें दिख रहा है, एक बार के लिए हम लोग इसको डाउनलोड कर लेते हैं और ओपन करते हैं और देखते हैं किस टाइप के ये जो है हमें यहाँ पर टूल्स प्रोवाइड करके दे रहे हैं जो हमें मार्केटिंग में हेल्प करेंगे। फाइन, तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे एक ये है, ठीक है, तो बड़े सारे ऑप्शंस मिलेंगे आपको। यहाँ पर एक हमें इस टाइप से दिख रहा है, ठीक है, एक हमें इस टाइप से दिख रहा है। तो हम ऐसे बड़े सारे जो रिसोर्सेज हैं, जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं, उनको हम लोग यूज़ कर सकते हैं, सोशल मीडिया पे भी यूज़ कर सकते हैं। बैनर्स की मैंने बात करी थी आपसे सबसे स्टार्टिंग में ही। तो बड़ा सारा जो ऑप्शंस है प्रमोट करने के, उनकी हिंट हमें हमारा जो एफिलिएट पेज होता है उसी से हमें मिल जाती है कि अच्छा इस एफिलिएट पेज के पास इतनी सारे रिसोर्सेज हैं, चलो प्रमोट करना शुरू करते हैं और देखते हैं कि अगर कीवर्ड्स दे रखा है उसने तो हम google ads के थ्रू भी प्रमोट कर सकते हैं, बिंग एड्स के थ्रू भी प्रमोट कर सकते हैं। अगर हमें उसने सोशल मीडिया बैनर्स दे रखे हैं तो हम फेसबुक एड्स के थ्रू भी इसको प्रमोट कर सकते हैं। थोड़ा बहुत चेंजेस वगैरह, थोड़ा बहुत एड कॉपीज वगैरह लिखने का जो तरीका है वो हम अपने अकॉर्डिंग रख लेंगे, अपनी निश के अकॉर्डिंग रख लेंगे, अपनी अपनी जो कन्वीनियंस है उसके अकॉर्डिंग रख लेंगे, हमारी क्या टारगेट ऑडियंस है उसके अकॉर्डिंग रख लेंगे, और बड़ी सारी रिसोर्सेज ये प्रोवाइड कर रहे हैं। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.